सुन्ने लाई सुन्को माला, बंदी नेलाई सुन्को माला उर्गेन को घोडा सुन्को माला, जनयुद दलाई आधार बनायरे लिखे का सिमित क्रिती हरुमा देखो एख और यो उपन्यास ले दोंद काल कई कथा सुनाओं छा यो उपन्यास ले छापा मार महंदो को खता भां छा गर्ववती मेंदो आपनो सारीरिक अवस्ता के कारण जनयुद्ध छोड़ेरा घर फर्केना बिवसभाय की छे साथी बनेरा गाय की पल्लवी र मेंदो मोर्चा वाटा 22 सेल्टर होंदे फर्के रहेका छन उपन्यास मा बर्णीत उनियर को यो रोचक यात्रा येवटा स्थानिय पत्रिका मा छाती एको छा र मउसं र उसकी स्रिमती उज्वला तेही पत्रिका पड़ी रहेके बेला अचानक कसली धोका ढक्टक्याय रहेको अबस्थामा अगिल्लो अंका टुंगियेको थियो मद्यराद मा कोस्ट्रे ढोका ढक्ट क्यायको होला हामी आजको अंका तेहीं बाटा सुरू कर देशाओं सुन्नेलाई सुनको मालामा प्रस्तुच्छा उपन्याश उर्गेन को घोडाको चौंथो अंका उज्वलाले विस्तारी ज्यालको परदा थोरे उठायर हेरी कोई अपरिचित मांचे फीणी माउब्येको थीयो उके ठकीत र आतंकित जस्तो देखें थियो हतारी जस्तो थीयो र पल्यक पलोक बाहीर फेरे हेरी रायको थीयो एता मौसम भने निके आतियेको थीयो उसले सोचेयो सेना होला घर सर्च गरना आयको पोहो की लाल पाईलो मौसंग छा भनेरा कसेली सूचनाता पुरही दिये न तर योकुरत जम्मा दुई जनला मातरा था अच्छा साथी रूबाट इस तो निक्रिष्ट काम कसरी होना सकला उफ, किताब पने बम जत्तिके खाथरनाक भायवपा लाल पाईलो हाथ मा लेरा मौसं किंक करतब्बे बिमोड भायव भेगो छा गरनू तक क्ये कारनू ततकाले कते फालू भेटाई हल्ला जलाई तिनों हुन्तियो तर समाह कहा थियो एति बेला खाल्टो खनरा गार्णा पनी संभाव थेयेना घर बित्रा कते तेस्तो ठाउं थेयेन जहां अतिनते कोप्य हुना सक्तियो बंदुक को अगाडी कसको के लाग छा जे खोलू भने खोलनू पारी हाल छा पहले पहले बने निरंकुस काल मा येसे गरी किताब लोकाउनो पर थेयो तर तेती बेला को घर माता भाकारी हुन थेयो दावराले छापेको घर को कुने पनी कुनामा किताब लोकाउना सकिन थेयो संकट काल माता अज़ट डर लाग दो बने को थेयो इस्तिती साही सेना कुने भायानाक फाउज जास्तो लाग थेयो मौसम ले फटा-फट किताब को कवर उपखायो र धुलो पिठो हुने गरी च्यात्मा थालेओ सुनात त्यो बाईरो भेगु मांचे सेना वही ना उज्वलाले मौसम को काने मा भाने ना करां सेना नबाय पने जासुश हो न सकते न मौसम को संकाले उज्वलाले पनी ससंकित बनाई दियो उसले फेरी बर्दा हुचाले र हेरी उरपर कताई सेना को गाडी वह सैनिक को जुन्ड केही देकिन दाई न थियो तियो मानिसले उसले हेर्दा हेर्दे फेरी घंटी थेचियो यस पठक के उचो आवाजमा घंटी को चरो करायो मौसमले किताब को कभर धुलो पीठो पारयो सोचियो निलूंकी भनेरा फेरी समझेयो ट्वाइलेट छांदे थियो पानी हल्दा करसेले संका पनी न करने मान छे करभीत्रको ट्वाइलेट मात गई हल्चन नी जती राती पनी उँ बात्रून तेरा दवडीयो उता जांते करदा उसले उज्वलालाई धोका खोलना अरायो मौसम ली सोचियो आखिर सरकार मा आफने पार्टी छा तई पनी साईसे नाखो कुने भारोसा छाई ना लगी हालेओ भने नेता हरूले बच्छावला नाईटो तो दर्वार में जोडिये कुछा भन्चन जोगावला ने होई ना किये जोगाउं थे क्रांती कारी हो भन्देओ हनेता सक्की हालेओ जती बेला जुन खुलसा मा मारेरा गाड़ी देपने कुने खोज कावर हो देई ना मौसम को हाथ ट्वाइलिट मा फ्लस करने बेला बने कापी रहेको थियो जसो तसो कवर उसले गायब गरे दियेको थियो बाकी किताबत और उक किताब को हुलमा कसले अक्छेर बड़ी रहां छरा उज्वलाले ढोका खोलना साथ आगन्तूपक हतार हतार भित्र बस्यो नमस्ते गर्यो बईटक कोठाको टीटियबल मा ज्वला राख्यो रख्विया करदेई सोफामा थ्यात्चा बस्यो उज्वला चाक का परेर उसेलाए हेरी रही किती सोध्नपनी सक्की किती न तर ढोका भने लगए सक्के किती एता माउसम होस उडेको अनुहार बोकेर बईटा कोठामा आयो आगन्तूपकलाई देखना साथ उसको अनुहार बात त्रास को छाया एकाये खारायो है तरीका तीमी पुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ आगंतुक लाई मौसमले चिन्दोर है छा तरा उसले भने पहिलो चोटी देखे की थी ही तरा मन को डर एती खेरा सम्मा कुलिलाम ठोकी जाके को थी हो उजला, उँ मेरो साथी, हमें कॉले संगे पड़ेको तरा अहले उजें क्रांतिकारी ने था आगंतुक को उत्तरले दंपतिलाई शपना र विपना को भिन्नता छोट्याउना आफेले चिमोटनुपा ने इस्तिती पैदा करेो भरकारे उपन्यास को क्रांतिकारी र शाची को क्रांतिकारी बारे उनिहरुको कुरा चलेको थीयो बिशम अर्थाद बिशुदाई कते उईत होई ना उनिहोले मुखा मुख गारे मौसम ले समझियो क्यामपस परदात बिशम को नाम स्याम गुरूंग थीयो अनि कस्तो राथी आहे कोता समय में आउनू परदे ना किये गरनू मौसम हामे निशाचर परएउ हेर राथी मातरे हेड़चम सुमेरु माता मलाई समस्या थीये न दिउचे आउना सकती तिमरो कहरपनी पत्ता लगए शक्के को थीयें तर आउन आउन दे के गरनू धिलो भाहिगर विशम ले सोफा मा फल्टेंदे भानेओ उँ निके ठकीद जहें देखें थेओ अनि विशम टाडे बाटा आयो आउन ते हेरा रोल्पा बाटा आयो रोल्पा बाट पुर्ब उत्तर हिमाल को फेद मां जनसेना को यवटर क्याम पशेको थीयो तल्लू मुस्ताहं मा त्यां केई समय बसियो त्यां बाट तैयारी करेड़ा डोल्पा स्रद्रम काम हानियो अब लणाई शक्किये पछी मचें यवटा अभिहान मन निश्के कुछू पस्तिम देखे पुर्बसमा पुग्ने कारेगरम चालू उसको कुरा सुनेरा जोई पोई जन आचार्यमा पारे औरी तमेली मेंदोलाई पनी बैटनुब उज्ज्वलाले अकासमा सोदे यो प्रास्ना उसलाई कसरी फूर्यो उस्वयम लाई पनी था थिये न आखिर उपन्यास उपन्यासे हो केही कुरा कर्शेशंग मेल खान गए तियो संग्योग मात्र होंचा भान्छन मौसमले कीं कर्तब्य बिमोड भायरा उज्वलाले हेर्यो उसका आखा का ढखनी माती सम्मा तन किये का थिये को मेंदो क्रांतिकारी मेंदो काम वड़ चिन्नो बहत पाईले कामनेट बिशमलाई पनी आफ्चरे लागे को थियो दोभी जना चके चके द उभी रहे आगन्तुकलाई चिया प्योना तलतल लागी शाके को थियो तर घरबेटी ले स्वोदे के थिये नन आफई कफसरी भानी हलनु सहर हो गाउं भायको भाय गरीब जनाता संगा मागने पने लाज हो दै ना थियो ठीक तेही बेला निपथ्यवाटा घरई धरकने गरी ड्याम मब बंपड़के को आवाज आयो केविर सम्मा आकासलित्यों आवाज लाई प्रतिध्वनित गरी रहेो अनि छेन भार मैं ब्यारेक तिरवाटा पटट्टा गोली चालेको आवाज बने सुनीयो सुमेरु बासीको निन्रा खलवली एको थियो तरह कोई पनी बाहिरा निश्केयनन साउती गर्दै भेत्रे बासी रहे मेंदो र पल्लबी अजै गंतब्बे मा पुगी साके का छाईनन मातलो तामसालिंग चेत्र मा बाकले शैनिक अप्रेशन चली रहेको रहे छा यात्रा पटक-पटक इस्तगन हों थियो कुने शेल्टर माता उनी हरुले तीन दिन सम्मा कुर्णू पार्यो कहले काई यात्रा को रूट छोडेर अंते हिन्नू पार्ने भायो पार्टी का इस्तानिय साथे हरुले शैनिक अप्रेशन बाता पचावना कता हो कता अनकंटार पहाड मा लाई जान थे जानू परने एकातिर जानू पर्थियो और कई तेरा यो बीच मा मेंदो को गर्वपने बढ़ दे थियो उसको सरीर गर्ववती रसाहन ले लचापपई भीजे को थियो उँ आमा जास्ते हो दे थी सरीर ले अनि मन ले पाने उसलाई यात्रा देंदेने कठीन लागी रागी को थियो तरह पल्लवीले उसलाई हिम्मत हार न दिये की थी ना जन सेनामा उग कमांडर थी अब पल्लवी उसको कमांडर बने की थी प्रिया पाठक उनिहरू अगी बढ़ने अनकुल परिस्तितिको प्रतिक्ष्यागर रहका छन यस अवदीमा देश भार अनेक कटना क्रम चली रहका छन तर उनिहरूकोने उल्लेक्य घटना वा दुर्गटना भोगी रहका छाईनन यो फोर्षदमा हामी मेंदोको जीवनलाई फरक मोड दिने के रोचक कथा खोजना जाने शाओ मकवानपुरको इचों गाउमा घटेका ती घटनाले उसको जीवनलाई नया परिभासाको साचोमा धालेका थीए इचों गाउमको इतिहासमा पहलो पल्टा हलचल पैदागरने पात्र थीए रूपचंद्र बिस्टा रूपचंद्र पहलमान जास्ता थीए अगलो जीव गठीला हाथ पाखुरा रशुरो मान छे बिकर्ट पहाड को इचोंगाउं पहलो पठक आउंदा यहांका तामांग ले उनलाई हंगा पात नवायको रूख खोईले डानामा टक्रक को उभिहे जहीं देखे उनी आउनु भंदा पहले उनका बारे उननते किम्मदन तीहरू आईशा के का थीए जो रूपचन हिन्या कसाले तामांग भासमा सोध्यों के यह देही रूपचन हो चाउतारो नेरे उभिहका जोत्रे जामरे गरिब मद्द कसेले जभाफ दियो थाहा पांग्शी प्राबाचुन हिन्ना, थाहा थाहा पांग्शी लणान कांगदे थाशी हवालान। उसले भाने हो, थाहा कराओंदे हिन्ने, यही हो, थाहा थाहा कराओंदे धेरे टाना काटे राय कोरे। आसेंग, पिस्तारी बोला, इनले सुने भने अईले गाला चड़कोंचन। आसेंग, पिस्तारी बोला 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 चड़कोंचन। गाउमा लागे को महामारी को रेकद कहीं राख्ये को हुदई न थियो रह इस तो घटना लाई उल्लेख्य मानने चलन पनी थियो तर उसको ख्याउटे चावरी को अनुहार ले बताय को उमेर उनहेर ले अनुमान गरना सजीलो भायो उमेर ले 49 पाय पने नभाय पने गरीबी ले उसलाई 49 में पचारे को थियो फुर्बाले थाहा पायो आवाज ठूलो पारनो जरूरी थियो तेसेले हाते माईक संग उसको गईरो प्रेम भायो रुपचन संगे 10 काउड डूली पाछी उसले थाहा भायो साही मानचे अरुषंग प्रतिरोद गरनो पनी जरूरी थियो रुपचन गरीब मारा पेवस्तालाई चकना चूर पारने कुरा कर्थे तेसेले साही मानचे अरुडले गउडा गउडामा ढूकेरा हमला कर्थे रुपचन का कुरा रूखा हुन थे तर गरीब को भालो गरने विचारले ओत प्रोत भायका हुन थे संचार मत धरी उन्नती भायका थिये फुर्भाले ती 11 शंग आपनो और आपनो गाउं को तोलाना कर्णा सीख्यो सुमेरु शाहर तो उपहले बनिकाई को थियो घहर माँ अनिकाल लागए पसी मज़दूरी कार्णा जान्तियो तर रुपचन संग सुमेरु पसे पसी उसलए आपनो गाउं संगा सहर को तुलना का नमान लाकियोग। सहर को जीमन मा पनी स्वता प्रावेश करेको थियो। मेंदो तेती वेला आठ बर्श की थी। उसलाई आवासंग घर मा आही रहने रुप्चन चंगा निके ढर लाक थियो। उँ ढोगा को पचेल तेरा लोक थी। हत्त पत्त उनको अगिल तेरा परदय न थी। एक दिन मेंदो बाखरा दपाउंदेई गोठालो बाटा फर्के की थी। आगरमा टेकना साथ उजज़की न पुगी। बाखरा हरु फटापट पीणी तेरा गाईपने उज़ाना शकी न। रुप्चन काँद बाटा कोदालो उरालेर बलेशीमा राखते थी। उसलाई पनी था थीयो रुप्चन तेरो ढेणो तेसे खान्ना भन्ते रज्जे काम अगिल तेरचा तेही कर दिन थे। कोदो रोपने बला थीयो तेसेले कोदो बारी खनेरा आयका थीये साहेद। आवा बित्रकाय का रहेचन बाहिर निसकीये। आगन को डिलमा मेंदो ले देखना साथ रुप्चन रले सोधे। ए फुरुबा यो तेरो छरी हो। फुरुबाले हो सर मेरी कांची छोरी भान्यो। संकुच्रा डरले मेंदो थीचे गी थी एक पाइला पनी सारना सकीना। ए नानी, क्या इचा, एता आई जना। रुप्चन को बोली मा उसते रोब थीओ। मेहन्दो तर्शी, हल चल करना सकीना। उसका दुबे हाथ का अउला एक अरकामा बाटी एका थीए। आखा भुईमा एकोहरी एका थीए। जहां उसका खुट्टाले भुईमा कोतरेर बिचित्रकुद चित्र भनायको थीओ। उसको आवाले उसलाई पाखुरामा समाथेर तान दै रुप्चन भायको ठावमा लाके। रुप्चन ले उसको चिवण उचाल दै भाने। कदेका अक्षियारी पड़ दे भामोला। महिंदो का ओठ थर-थर आयर कापे तर बोलना सके नन। जवाब आवाले ने दिये। केपन्मी सर। गरिब को चोरी। उठालो जानचे। गहर को काम करशे। ते दिने भाशे। कुरुपचन पीणीमा थाचक का बस है। जए, बाते। छोरा छोरीला शिक्षया दियनास मने के दिन शसना। बोलीले इसकुल भारना करदे असला। उनली कड़केरा आदेश दिये। फुर्भाले टावको निवर्यायो रहुंचा भानयो। उसली इसकुल जाने रहर मन भेत्रक कते पाले की थी। तल्लो गाउंका केठा केठी इसकुल गायको देखेरा। उसको मनमा पनी रमाईलो लोब जाकेको थीयो। तरत्यो लोब तेरे बाकलो होना साकेको थीये न। आने चामे एला में टाउन। रूपचनले महंदो संगा उसको नाम सोधे। एथा महंदो भने अजे डर्मोकत भाईशाकेकी थीये न। बोलदे बोले न। रूपचनलाई योकेटी कताई लाटीता होईना भनने ब्राम पारेको होना सक्षा। डोकामा उभेरा योसाब हेरी रायके उसकी आमाले नाम भनीते महंदो। उम्म। महंदो। महंदो भनेको फूल होईना तामां कुरामा। रूपचनले सोधे। ओ सर उसकी आमांको जवाब। अने अरूपच्चा कती शन्तती मरका। तामांक बच्चा था बवरिलती हुन्चन। रूपचनले मकवानपुर का डाना काणार डुल्दाको अनुभाव मिशार सोधे। आमा संकोस्र लाजली खुमचियर आंगनतीर गईन। र कुखुरालाह कुर्र आ आ आ भन्दे बोलावन थालिन। फुर्वाने जबाफ्ती हो। जमा पांचोडा होसर। जेठी छोरी भ्यागरे रगवायो। यहोटा छोरा वहलोकु बेपत्ता छा। यहोटी छोरी छे सरकस माँचे। अरकी यही होसर। कांचो चे छोरा होके रे काखईमाचा। लहेर फुर्वा तेरो आपने कुरू। तेरो जिन्दकी भारे तनाईने था छाए। ठोरो बेपत्ता छारे। कहां गए तो। ना बेपत्ता भायो अनर चित्त बुजार बशे को छाई। केले बेपत्ता भारे। रुप्चन को आवाज ले पुरे पहाड घंकेला जहें भायो। फुर्वाले भानेो। क्या है सार। शार जान्चुका नर्गवायो। तीन बश्र भाग। भार के कोनी छाई ना। खाबर पने के आगो छाई ना। अबा कते रिक्षा तान दे होला। नबायो कुनी शाउको भाणा मात दे होला। गरीब का बच्चा हरुको के ही शाउ। है। आणि तेरे अरकी छोरी सरकरसमा छे बने आवाई ना। काँछा ते हो सरकरस। इंडिया माचा शार। फुर्वाले मलीन चवर्मा भाने हो। आणि फुर्वा। कतरी थी तेरी शोरी। कती बर्षब हो सरकरसमा कागो। तालाई केई धाचा। रुप्चनले हपकाउंदै शोध है। फुर्वा उनको रवत्र रूप देखेरा डरायको थी हो। ठाडाको दीदी पार्ने लेली रगायको हो। गाउंका केटा केटी धरेगायका चन्चा। दुई बर्षब हो। तेदी पेला नौ बर्षब गी थी। उसले डराय-डरायी स्पास्टी करन दीयो। जुनकुरा कहीले गलत जस्तो लागेको थीयेन ती सबय रुप्चन का अगाडी भयान गलती जहें होना थाले का थी ये लहर फुर्वा। तेरू चेतना कती पिछोडी येको सब। फूल जस्ती बच्ची लाई सरकस्मा पठाओता तनलेक पीर लागेना। तिमर्गा लागे छोरा छोरी तो करेशामा फलेका गिरोवला भन्दा बनी शास्ती। जनमा आयो, सेंग्योगली बाची हाली बने खुरकायो, भीर पाखाती रा मिलकायो, जे उन्चा भाईरांचा। कोई बंबई को बेश्यालायमा पुगेकाशन, कोई धनीमानीका जुठिल्लामा पुगेकाशन, कोई शरकस मां पुगेकाशन, तों जस्ताको दिमाग मां था पुगेको छाई, बुजिश। बोलदा बोलदाई रूपचन जुरुक का उठे, फुर्वा थर्र कापेको थियो, उसले महिलू दवराको फेरले निदार पुछयो, र जुकेको टाउको दाया बाया बुहीमा के खोजे जैं हल्लाओन थाल्यो, यथा रूपचन आहत भायरा आंगन को डिल मा पुगे, र पारा परा जमके शांज को पातलो अध्यारों मा डुमना लागेको डाणा काणा हेर न थाले, फेल्टर नभायको चुरोट खलती बाटा जेकेरा सलकाउं दे उनी पचिल तेरा फार्किये, फुरबा टोलायरा उनईला हेल दे थीयो, मेहंदो डरायरा घर भेत्र पाशी शाकेकी थी, मेहंदो की आमा कुखुरालाय फाकायरा डोकोले छोपना लागेकी थीन। फुरबा जसता गरीब भरू बच्चालाय इसकुल नपठाउने रहर गर दे न थी, तरा हाथ मुक्ष जोरने समस्याले ने उनीहोरलाय सदेवा सताय रहन थीयो, नजिकेको गाउमा प्राथ मेकी शकुल थीयो, तरा इचोंग बाट कोई पने शकुल जादे न थीयो, जती जुप्रा थीये, ती सवै चरम गरीवी का प्रतिक थीये। यो गाउम बाट मात्र दर्जन मंदा बड़ी केटी बंबही को कोठी मा पुगे का थीये र दर्जनों बच्चा सरकस्मा। गाउमा के उडंते खावर आउं थे, तरा उनीहोरलाय आपना संतान बारे कुने जानकारी हो दही न थेयो, बेखावर इस्तिती पने कथी सजिले बचे को थीयो। उपहार देर पठाउं थे, सरकस्मा कमसेकम रामरो खानार रामरो लाउनत पाउंचन भन्ठान थे, गाउमा ता भोगपके मारने संभावना भाई राहन थे, उरके का तरूनी मात्र होईना बिहे गरीशाके का तरूनी पने दलाल को तुना मनामा सजिले फास्ते रब बंबै पुर्याईन थे। सोजो हुनु भने को, कुने गतीलो कुरा होई नहेरा। रूपचन ले एक दिन हाते माईक बाटा गाउनले हरुलाई भाणे। थाहा नपाय पछी मांचे सोजो हर्चा। सोजो भने को क्यों? मुर्खा। तिमर का छोरा छोरी बेचेरे खाने दलाल न तिमरले चिने का चम। दलालले बेचयो पैसा भाणे। बाडेरा खाने हरु चुनाबलन नाओ चल। तिने रू शुमेरू का यांबू का धुल्धुला महलमा बस्चन। तिम्रा पच्चा बेचेर खाना सब जाली फटाया मिले खाशान। तिम्हेरू कईले सम्मा मुर्खा भाईरान छबू। इचुंका तामगा गानबा हरुको बैठक बास्यो। उन्हेहुरले दलाल हरलाई समातेरा छोरा-छोरी फिर्ता मागने निर्णाय कारे। रूपचन गई शक्यका थिये। तियो राद अवेर सम्मा फुर्भाका जोई पोई छोरा-छोरी समझेरा रोई रहे। मेहंदुपनी छेवमा बसेरा रोई रहे की थिये। पहले कईले यस्तो रुआई फुटेको थिये न। छोरा-चोरीको माया नलागने होई न, तरा माया को यो नौलो चेतना पहले कईले आयको थिये न। यो रुआई थाहा वाट निस्रित थियो। रुणा का लागी बने बिचार चाहिदु रहे छा। रुणुपा ने इस्तिती चिन्ना पने चेतना चाहिदु रहे छा। उन्हें हरुको रुआई तेह चेतना ले फुटाएको थियो। पहिलो पल्टा इस्कूल को चौर मा पुगदा संकोचले मेहनद्वका पाहिला दबैका थिये। तरपणे उए इस्कूल गाइकी थी, इस्कूल पनी के इस्कूल जासतो थियो रा, शिक्षक वरों पालोगर थे, जहिले चार माते दुई शिक्षक गाएब रहन थे, के वेर पढ़ायी हों थेओ औनि केटाINS स्पिकार ब Rede बढ़ा खान थे, फेरी और कुछ सिख्षक बीरा मनावन जान थियो इसकुल भने चली रहन थियो पढ़ाई चलोस न चलोस गाउनले हरू फुर्षत को बेला मात्रा केठा केटी पढ़ाओं थे फुर्बा को भने आजकल चोला बदलियेको थियो उसली मेंदोलाई पढ़ाऊने संकल्प गारेको थियो रुप्चन संग सुमेरु गायक बेला चोरो खोज थियो तरा भेटे को थिये न रिक्ष्या चलाऊने केटा हरूलाई सोत थियो होटल हरूमा भाणा माजी रहेका केटा हरूलाई हैरना जुठेलना सम्म जान थियो गहर वरुप बंदे गरेका ठाउमा गहरा मजदूर लह सोत थियो चोरी खोजना इंडिया जाने बारे बिचार गर थियो तर त्यो उसको बलबुता भंदा बाहरा को कुरा हुन थियो अनि मेंदूलाई सिक्षित बनावने उसको संकल्पा जनजन बलियो भाहरा आउं थियो मेंदूले तमाम प्रतिकुलता का बाबजूद पढ़नो पर ने थियो तही सकुल, तिने सिक्षक, तही गाउं, पिसते वातावरन, तही गोठालो, तही भीरफाखा ऱ तही गरीवी उसले इस सारा कुरा को तुलना करना जाने की थी ना तर जती हुँन्थियो ते पढ़ी रहे की थी रुप्चन पेला वकत गाउं आये रहन थे, बेला वेला साई लठाईत हरुशंगा मल्ला युद्धगा नपनी पची हर्दै न थे गाउं ले हरू रुप्चन का कुरा सुन्न सदे आतूर रहन थे फुर्बा पने क्रमाशा रुप्चन को विश्वासिलो साहकर में बानियो फुर्बा ले जिवन का सवई परिवासा बदलिये को महसूस करेको थियो उसले पढ़न लेखना सीख्यो रुप्चन का परचा हरु बेशनों पर्थियो कसेले सोधी हाले परचा मां लेखे का कुराब बताऊनों पर्थियो चुनोती बाट पची हटेरा थाहा साहकर में कहां बहिन थेवरा गाउको सबेभंदा अगलो भीर मां ताचिये जस्तो बड़े मान को जट्टान थियो तो देखेरा रूप्चन ले त्यहां थाहा लेखने इच्छा वेखत गरे फुर्बाले भीर मा खोपेरा थाहा लेखना कलागी अपने भाई सोनाम ले ल्यायो सोनाम कलाकु इतिहास मां कते उलेखना भाईको योटा मान कलाकार थियो रुप्चन पसीना चुहारा भीर को कोपचरा मा उभिये रशगाव पगाव गारे भीर मा दोई दिन मेहनत करे पची चारे तिरवाट देखेने चिन्ना खोपीयो जहां लेखिये को थीयो थाहा सुनाम को कलात्मक जादू इसरी पहरो मा अमर भागो थीयो उन्हेरो भीर भाट और लेर तला खोला मा आए बड़ सुन्दर देखेन थीयो तला भाट खोला कल-कल बगे को आवाज थाकाई मेठेरा कुन्जीयो एई सुनाम तेरो हाथ माते है बेजोड को खला रहे चा बुजिश रूपचनले बिशेश जोड देर सुनाम को प्रसंग सकारे सुनाम उसको राई राहयो उसले पटपटी फुटे का अफना हाथ हैरयो रच्छाक का पारयो तेमारो का बावबाजे कहाँ वारा आयका थी के गर थे के थासे दिमार ले रूपचनले हटात अनुठ प्रस्ण कारे सुनाम को जादुगरी कलाले उसको पुर्भजवारे जान्य उच्छुकता पैदा करेको थीयो उनको प्रस्ण सुनेर फुर्भार सुनाम दुबे अलमलमा परे उन्हे रुलाई वास्त में के थाह थे न उन्हे उर्षंग इतिहास को कुने अविलेक पानी थे न न कसाईले कईले पुर्खा बारे कुने चर्चा करेको सुने का थीयो है शार, अब आबाता साने मा विदे कोरे आमी ते इचोग में जन्मे को सार के बिन्धा जाई न फुर्भाले भानेओ उन्हे उर्षंग पुर्खा बारे जानने कोशिस पने कहले करेका थे नन तेस्तो अवर्षक्ता पने महसुस होंदई न थेओ भीर पाखा मा जिवन धानने उद्योग ने सर्वता महत्त पुण हों थेओ और रूप कुने कुरा कहले मस्तिषकमा चिहाऊना सम्मा आउंदई न थे खोज भाते खोज पुर्खा को इतिहांस खोज तेरो भोटे जाती संदई पिछडियों को पक्कई थे न नत्र यस्तो कलाकार कसरी जन्में थे तेमा रूप पिछडियों को कारण खोज तेरो जाती को पुरानों सब्भेता खोज खोजेर मात्र पाइन चाहीरा भाते रूप चानले करिब करिब उत्तेजित भार भाने ते उत्तेजना को करेंटले फुर्बा दाजुभाई दुबई को मतिंगल गोडे रगायो फुर्बा रा सोनाम इस्तब्द भाय उसले लामो सास भेरेो मन एक्तमास को भाय को थियो उसले था थियो उँ भुमिगत पत्रिका पढ़े राय को सा प्रहरी स्वेमले आतंककारी दस्ताबेज भनेरा सरकारले परिवाशित करेको पत्रिका पढ़नू भायानक अपराद सरहा मानिन थियो राता अक्षिर मा लाल पाईलो लिखे को कबर उसले जेकेर फाली देको थियो उर्गिन को घोडा पढ़ना के लागी उसले खतरा मोली रहेको थियो त्यो उपन्यास को पईलो भाग उसले संग्योग बस पढ़ेको थियो मद्यरात मा चापा मारना योटा घर मा पसेको थियो उसको टोली क्यामपस पढ़ाउने राध्यापक को घर रहे छा त्यो कसको घर उसले ठा थिये न तर ते घर मा छापा मारने आदेश तामेल करना कायको थियो तालिम लगत्ती उसको यम्बुके प्रहरी करेले मा पोस्टिंग भायको थियो तेस पची दिनों छापा मारने काम आई पर थियो उसले कहियों छापा मारे को थियो तर यस्तो कहिले भायको थिये न किताबाई किताब को खात बाट उसले आतंक कारिक किताब जाननों पर्थियो कमान्दर को आदेश थियो रातो किताब देखिश की मले देखाएज गाता उपकायरे भाईपने किताब रातो छा या छाईना हेरने करनों पर्थियो हेर्दा हेर्दे उसले रातो अचेरले लाल पाईलो लेखेको किताब भेटायो तेही किताब को आधारमा प्राध्यपक फन्नामा पार्यो प्राध्यपक लाई सेनाले लागयो किना भने उनिफाइड कमान को नेत्रित्तो उसेले कारेको थेयो तरक किताब भने प्रहरी कारेले हमा पुग्यो प्राध्य पकला क्ये गरियो ? उसले था भाईना, था पाउने रूची पने हुदै नत्यो किना मने देना हुद देस्तामान छे, पक्रावर परी रान थे तरक किताब भने उसले सुटुक का आफैले लियो उसले पने बोमीकत पत्रिका पड़ने रहर लागे को थीयो सुटुप का डेरामा लगेर उसले लाल पाईलो पलटायो उर्गेन सब्दले उसको ध्यान खीचियो अने उसले उपन्यास को पाईलो भाग खुरु-खुरु पड़ेयो पड़दा पड़दे उसले इस्टोप बालेर खाना पकाऊंदे गरे की स्रीमा थिलाई हेर्यो महेंदो यहां खाना पकाई रहे की छे यस्तो चोचेर उँ आफिशंका मुशु-मुशु हांस यो तरह कथा मात महेंदो कमब्याक्ट लोगा कमबर मा ठीक न भायरा देखका भायरा है की थी यस्पतक भने बसको चोट बाटर लाल पाईलो बरामत भागो थियो किताब लईजाने मांचेता फेला पारे न तरह किताब को थाके फेला पार्यो उँ खुशीले मुशु-मुशु हांसे को अर उप्रहरी ले देखेनन प्रहरी कारले मा आतंक कारी दस्तावेज हरु थपारने योटा इस्टोर को ठाथीयो त्याहां बाटा सुट्टुक का उसले योटा लाल पाईलो जेक्यो मेंदो, ए मेंदो उँ ढोकाबाटा छिर्ना साथ करायो बाहर कतए निश्की की थी उसकी पतनी एके छेनमा आई है खिन कराया को ते शरी जागिर छोड़ेकी क्या हो उसले सोधी जागिर छोड़ेक वही नगे सुननना, किताब भेटियो क्ये किताब वो बच्चा ले चोटलेट पाये जहें, रमाय को थीयो, किताब? कुन किताब? ते हैं उर्गेन को घड़ा? उसले शमर्थर मठाव को अहलावना साथ मेहंदोले भानी, चुप-चुप, घुस्तो हलाग अहले को दिमिताब उपन्यास को पईलो भाग मेहंदोले पनी पड़े की थी, उसको जीवन साथी प्रहरी जवान दल सिंग तामां, ड्यूटी गायको बेला उसले किताब भेला भारे की थी, पाना पट्यार चिन्न लगायको ठावमा उसको ध्यान गायो रो उसले ते ही पेज खोले रहेरी, के हर पन्यास को दोसरो भाग पने मेहंदोले ने पड़ी, जिद्धी करेरा, पती पतने को केबिर किताब ताना तान पनी भागो ठीयो, तरत्यो ताना तान मा कुने रिश्राग थे न, मायालो खेल जास्तो भागो ठीयो, ताना तान मा किताब को कवर जातीयो, अनी मात्रा ताना पूर्णा हासो छुट्यू, चातनाई परने कवर चातियो तक के भायो। मेहन्दो ले दोसरो भाग परना थाली, दल्चेंग मने कावली टू ग्रयाउना थाली। खाना खाई सके बची मात्रै उसको पालो आयो। मेहन्दो चाइनीज बैंकेट उड़े राशूती। हो, पड़दा पड़दे उसको मन एक तमास को भाय को थियो। मेहन्दो मस्त निन्द्रामा थी, उसको छेवे मा कुल्टो फरके राशूती की थी। उसले चापा मार मेहन्दो संगा आफनी मेहन्दो आले धाँजियो। उसले सास फेरेको आवाज संगा नजी के बजी रहेको रेडियो को आवाज मिश्येको थियो। सानो आकार को चाइनिज रेडियो मा याम्बो का दर्जनों एफेम मद्दे कुने एक बजी रहको थीयो हिंदी गजल मधुर आवाज मा गुंची रहको थीयो दलसिंग ले सोच यो रुट्चन ले ठीक भने का थीये खई यो देश मा हमरो जाती को इतिहां सके छा हमरो पुर्खा को सब्वेता हमीले खोजे केता छाईनू सवे हराईशा क्यो दलसिंग को बाबू उस सानई छाना बिदेगा थीये उसको अनुहार सम्मपने उसलाई था आचाईना फोटो कीचे रहकसे ले राखे को पनी छाईना आमा केटे केटी पालना नसकने अवस्ता भाय पची पहाड बाठो ओली की थीन रगाडी गुणने सड़क किनार मा भट्टी पसल खोले रजीवी का चलाई की थीन भट्टी पसल योटा सानो जूपरो थीयो अने एक प्रकार का मानिश को माती को आवाज सुने रहा उसको बालेकाल ते जोप्रो मा भितिको थीयो कसो कसो उनली स्कूल पठाईन रो उसले एसल सी सम्मा पास करयो जिवन धान्नके निम्ती पूरे उमेर संघर सगर्णू परने मांचे लाई इतिहास रेकर्ड गरने समाई पो कहा मिल थेऊ रहा उपन्यास की मेंदो लाई तामांग पुर्खा को इतिहास ले उद्देलित कर थेऊ तिहास मत ठीक थेऊ तर उप क्रांती मा किन लागी की होली भन्ने प्रस्नले दल्शिंग लाई सिष्णो पानी लगाऊ थेऊ उसकी मेंदो उसले खाना पकार कुरी रहन थी छापा मार मेंदो भने इमबूस थापेर कुरी रहे जाए लाग थेऊ उसलाई मेंदो को आवा चाएं उसलाई खुब मन पार्यो शोच्यो मेरो आवापन ते इस्ति थे नन उसलाई उहले मरे का आवा फेरी उपस्तेद भाय जाए लाग्यो दल्शिंग ता मांगले स्टिल गिलास को एक गिलास पानी खट-खट पीयो मेहंदोले उसलाई धार देखायरा कुल्टो फेरी उसाइद मीठू सपना देखी रहे की होली तरा दल्चेंग लाईता राती ने ड्यूटी मा जानूछा दल्चेंग फेरी पड़ना धाले उ फुर्वा निके बेचाईन थियो सुतना सके को थिये न उसको लगातार को कुल्टो फेराईले गुन्दरी मातीको पातलो बिचाउना एकेठाउं सोहरी एको थियो उसले उदास भित्ता हरुलाई हेर्यो मातोले लिपेको भित्तामा उसका आबा, आमा, महमे, माम, कसाईको बनी फोटो टांगियेको थिये न उसले भित्तो प्रतिने रिश उठ्यो, कस्तो नालाएक भित्तो थियो त्यो, सपात इतिहास बिहिन भित्तो धोका बाट भित्त्र छिरेको जून को उज्यालो मा, धोका के छोमा सुतेको खईरो बिरालो को मलीन छाया परेको थियो लाटो का सरको निरस आवाज बातावरन मा व्यप्त भायो फुर्बा उत्तानो फार्कियो जो प्रको धुरीमा परेको प्वाल बाट एक मुस्लो जुनेली छिरेको थियो उसका आखा तेर मी राये उसको रिदेमा चले रहेको हुरी कसे गरेपनी थामी ये ना फुर्बा ले सोच्यो, भोटेको फोहरी जात च्यांको लायर रक्षी को सुर्मा डंफो को ताल मिलाओ दे ठिकका पुर्खा लड़ा को थेरे हमी कायर भायों, ठानेओ, जातेली हमी भरिया, हमी पीपा, हमी पखेरा बाशी, हमी हुक्के बईठके हमी धाई शुसारे, हमी फोहरी, हमी बुद्धी हेन तर जातेली अस्तो भायको तो होई न रहे छानी तामान ला इतिहास हाई, तामान को इतिहास खोई उँ लाटू को सेरोले जहें एकले करायो रज्जुरुक्का उठेओ छेव में गुरी रहे कि उसकी स्रिमत्तिली उसलाइ आदा को लेको आँखाले हेरी फुर्बा उठे रवासे को थियो, उँ फेरी निदाई फुर्बा को मनमा अचानक रुप्चन को रौदर रूप जोल कियो गाटना एखाप्ता अगाडी गाटे को थियो तासी को बेला रुप्चन गाउमे भायको मौका पार्यो अर्थाद सम्मान पुर्बा केई खुआउने अवसर थियो उसको निम्तो मानना रुप्चन आएका थियो जोप्रो ता जोप्रो ने थियो तर केई ताज की थपीएको थियो मेंदो ले लिपोत गरेला पीणी सफा पारे की थि मेंदो रे उसको भाई आँगन मा केई खेल दे थिये मेंदो अवा 11 बर्षा की भाई शाके की थी रुप्चन को आगमन उसको निम्ती बिशेश रहन थियो उन रुप्चन संगे आउने खास प्रकार को बासना चिन्धा र बुजना थाले की थि अनि मेंदो इसको जान दीशेश रुप्चन ले आगन मा टेक टा टेक देशो दे हर्शा पुर्बाक संगे आई रहेको फुर्बापनी हास्यो निश्चिन्त र उल्लास पुना हास्यो मेंदो ले आउन भने रटावको अहल लाई उसको लामो कपाल पनी हाल लियो लामो कपाल ले उसलाई होची देखाऊन भोमी का खेलेको थियो बीणी छेऊ पुग्णा साथ रुप्चन का आखा ढोका मा दी ठोकी उन्ही दुई खुर्कीले भर्याग मा नटेक दे बलेशी मा भीहेका थिये छानो को होची एको पाखोले उनको टाव को जोई रहेको थियो त्यांकोने अनोठो द्रिश्य थिये न तर उनको हेराई अनोठो थियो ढोका को निधार मा अक्षेता को ठुलो टिका थियो तेसमा कुखुरा को सिवर काटेर टाशी एको थियो अनि कुकुरा का दुई राता पुआख पने तेसको नजीके भितामा रातो रगत को छाप थियो हतकेला को पांच अउले छाप बिहाने रातो भाले काटेरा फुर्भाकी श्रिमात्तीली चलन चलती का सवे बीधी पुरियाई की थी उसे का पांच अउला को चित्रा चुनाप चिना जहें बितामा छाप पिये को थियो ओए पाटे क्यो हो यो रुपचनले अउला ले देखाऊंदे सोधे तामा गड़को येस्ती चालन चाचार धरे पाईले देखे चाले को चालन कित बिमाख भायके हो भनने संकाले मनमा घर बनाई सक्यको थियो ताही पनी फुर्बाले सोध तरीकाले जबाव दियो उले देखे को चालन? लभान तेशो बाई कोईले देखे चाले को चालन होयो? ठाचा? फुर्बा अलमलीयो उले चलन पच्छावना मातर सिक्के को थियो चलन कु इतिहांस खोतलन सिक्के कै थिये न उसले अक्मके दै भान्यो खाई सार? उले देखे चाले को बाँचा? फुर्बा की स्रिमतिलाई उनियर को वार्ता लापशंगा कुने लेनो देनो थिये न उसले गुंद्री लेयार पीणी माँ चैदी र लाशो भन्दै रुप्चनलाई अभिबादन करे र भेत्र गाई रुप्चन गुंद्री माँ बसे र प्रस्ण वासक पाराले चियोडों उचाले फुर्वा अजी निरुत्तर उब्भी रायको थीयो मेंदो घरी डोका मातिकु टीका घरी रुप्चन को अनुहार हेरी रायकी थी किये भाई रायको उसले बुजे की थी ना आगन मा बाकरा पाठा उप्री रायका थीये भुहीं कुईरो को पातालो पारत आगन हुंदै डाणा तेरा डुली रायको थीयो तेशो भाई ये शरी भन भुर्वा कईली देखी भननेत तानले था भाई न लभाईगू कसले चलाय जो चला थाचा रुप्चन ले फेरी कड़के राशोधे खाई शार पुर्खा अर ले चलाय वला चलाऊं चंग तेरा पुर्खा ले जंगे कानून ले चला अको चलन होयो तेरो शांस्क्रिती मा कते दंसाई छा है दंसाई को देवता शाकोई उत्ते जीत भाईरा बोलन थाले पची रुप्चन का लामा लामा हाथ रिशाय को सर्पजे अल्लिन थे ले देखा मले कते बड़ पत्तल अगार देखा राना शासनले चलाऊं चलन होयो दोंसाई तेरो जात ले थो परीये को थियो यह कुखराको शिवर टांसे को सरसनी थाईले पंजा छाप लगा चस यू सब राना शासनले देखाऊं उने प्रमाण हो तरवार देखार चलन चलाई दियो राना ले आज अशंब पच्छे राखे कोचा आपनो अस्तित्तो आपनो इतिहास सब भुले पची मांचे जनाव परना भार क्योंच ता अरुले जान खाने अनिक चाड़ बर्वा जाईये कोचा अपर आधियो ले चलाखो चलन खुरु-खुरु मांचे काईले शंब मांचे काईले शंब भास संगा कुने जवाफ थिये ना रुपचन का कुरा अश्विकार गरने कुने शामर्थ्या ने इतिहास खोजेरा जान्नुमा ठुलो हुंडरी लुकेको थियो तामांग हरुकु जिवंद्र संस्क्रिती मैं रातो फ़ला में ढंडाले डामियेको दाग लुकेको थियो फुरवा तेश दिन देखी मनमा यवटा हुंडरी बोकेर हिन न थालियो उसले तामांग जातिको इतिहास हिन थाले पोल न थालियो समझेरा ल्याउं थियो तरह कते कुने चेवटू पोईस्म्रितीमा आउंधे न थियो बुडा पाकालाई शोधी हिन्डियो तरह उनियरू तीती मिथी नभायका के दनते कथा मात्र सुनाओ थे उसले सोधना जानेन वा बुडा पाकाले बनने कुराको सिल्चिला था पायनन था हचाईना तरह फुरवा को खोज को भने आरंब भायको थियो उसले हार मानेको थियेना हार न मानने हरू हार हरू के श्रिंखला बाट जीतको बोट उमार छन हिंडि राय पची अनकंटार जंगलमा पने गोरेटो बन छा फुरवाले कुने न कुने दिन तेस्ते भाटो बनावने पार्थियो